आचार संहिता लागू होने के बाद पुलिस ने भी चुनाव कराने के लिए कमर कस ली है। ये चुनाव इसलिए भी खास है क्योंकि पहली बार महामारी के दौरान लोकतंत्र का इतना बड़ा आयोजन हो रहा है। पुलिस अधिकारियों के सामने चुनाव शांतिपूर्वक कराने के साथ ही आम जनता और ड्यूटी पर लगे कर्मचारियों को कोविड संक्रमण से बचाने की बड़ी चुनौती भी है। इसके लिए बड़े स्तर पर तैयारियां की गई हैं। प्रदेश की पंचानवे विधानसभा क्षेत्र संवेदनशील और 33 विधानसभा क्षेत्र अति संवेदनशील चिन्हित की गई हैं। पौने दो लाख मतदान स्थलों में से उनतीस हजार एक सौ अड़तीस क्रिटिकल पोलिंग स्टेशन के रूप में चिन्हित किए गए हैं। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बहराइच, बलरामपुर, श्रावस्ती, ललितपुर, मेरठ, चंदौली और सोनभद्र के चार सौ छप्पन मतदान केंद्र ऐसे हैं जहां कम्युनिकेशन की समस्या के चलते पुलिसकर्मी सैटेलाइट फोन और रेडियो सेट इस्तेमाल करेंगे। चुनाव में बाधा पहुंचाने वाले अलग-अलग जिले के दो सौ पचहत्तर और जेल में बंद आठ सौ उनहत्तर अपराधियों को चिन्हित करके उन पर नजर रखी जा रही है। जेलों में दो हजार छह सौ छिहत्तर सीसीटीवी कैमरे भी लगाए गए हैं। लाइसेंसी असलहे जमा कराने की कार्रवाई चल रही है। अवैध शराब की रोकथाम के लिए नेपाल बॉर्डर पर इकतीस चौकियों की स्थापना की गई है। पूरे चुनाव में एक सौ नौ ड्रोन कैमरे, चार सौ बीस पोर्टेबल सीसीटीवी कैमरे, पाँच सौ तिरसठ स्टील कैमरे, चार सौ बानवे वीडियो कैमरे और तीन हजार पाँच सौ तिहत्तर बॉडी वॉर्न कैमरे हर छोटी से छोटी गतिविधि पर नजर रखेंगे। केंद्र से एक सौ पचास कंपनी सीएपीएफ कल से मिल जाएगी, जबकि पचहत्तर कंपनी बीस जनवरी से आ जाएंगी। लखीमपुर, पीलीभीत, सिद्धार्थनगर, बहराइच, बलरामपुर, श्रावस्ती और महाराजगंज जनपद के चौदह विधानसभा क्षेत्रों की सीमाएं नेपाल से जुड़ी हैं, जबकि तीस अन्य जनपदों की सीमाएं नौ अलग-अलग राज्यों को छू रही हैं। कुल मिलाकर अट्ठासी विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जो इंटरनेशनल और इंटर स्टेट सीमाओं से जुड़े हुए हैं। इन सीमाओं से अपराधियों की आवाजाही के साथ ही असलहों, शराब और ड्रग्स की तस्करी होती है। इस पर रोक लगाने के लिए एक सौ सात इंटरनेशनल और चार सौ उनहत्तर इंटर स्टेट बैरियर लगाए जाएंगे, जिन पर चौबीस घंटे फोर्स तैनात रहेगा। सीसीटीवी कैमरे से इन बैरियर पर रेगुलर चेकिंग भी की जाएगी। वोटिंग और काउंटिंग के अलावा सुरक्षा ड्यूटियों में तैनात पुलिसकर्मियों का डबल डोज वैक्सीनेशन कराया जाएगा। कोविड के संक्रमण से बचाने के लिए ड्यूटी पर लगे सभी पुलिसकर्मियों को एंटी कोविड किट दी जाएगी। सभी पुलिसकर्मियों को कोविड गाइडलाइन का पालन करने के भी निर्देश जारी किए गए हैं। कैमरा सहयोगी राजू के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।